Hello students, take out your Hindi Swarachana book and open page number 4040 तो बच्चों, आज हम lesson number 37, A से U तक की revision करने जा रहे हैं, यहाँ पर प्रश्ण क्या है? अक्षर को उससे शुरू हने वाले चित्रों से मिलाओ तो बच्चों, सबसे पहले आपको अक्षर देखना है और आपको पेचनना है कौन सा अक्षर है? यह अक्षर है E, E से क्या आता है? E से? E से इमारत तो यहाँ पर चित्र देखो आप, यह तो O, A, E, E है, उसके बाद यह इमारत का चित्र है तो हमें क्या करना इसे? जोड़ी लगाने इस तरह, E से इमारत नेक्ष्ट है और लगाना आ, आ से क्या आ सकता है बच्चो? आ से यह तो O, अक्षर का है यह तो अक्षर है, यह इमारत है, यह उपहार याने बेट वस्तू, उसके बाद यह आग का चित्र है, यह उपर और यह इद तो फिर O, A से क्या आ सकता है? और लगाना आ, A से आग, आग का पर है देखो, यह रही आग, आग यह ने फायर यह भी हमने जोइन कर दिया है, मैज से पेर, उसके बाद कुन सा अक्षर है बच्चो यह? पेचानो इससे, बोलो अ, A से अक्षर, यह रहे अक्षर, नेक्ष्ट, E, E से क्या आता है? E से इद, इदे त्योहा रहे उसके बाद U, U से उपहार, उपहार याने भेटवस्तू, यह रहा उपहार नेक्ष्ट, दूसरा U, बड़ा वाला, उके? U से उपहर, यह एरो दिखाई दे रहे, पतंग कहां उड़ रही है? हवा में उपहर, उके? तो इससे आपको मैच करना है, U से उपर, इस चित्र में उपर पतंग उड़ता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, इसलिए हमने इससे मैच कर लिए ओके students, आया समझ में? आपको इसके रिविजन करने, ओके? E, E से इमारत, A, A से आग, A, A से अक्षर, E, E से इद, U से उपहार, U से उपर, ओके students, thank you